स्वागत है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल Unic Electric में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे Cable Lug Kya Hota Hai, इसे हम thimble भी कहते हैं, यानी केबल thimble क्या होता है, इसका इस्तेमाल केबल में क्यों किया जाता है और lug का इस्तेमाल केबल में करने से हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है। आज के वीडियो में दोस्तों हम यही जानेंगे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम ये जान लेते हैं कि cable lug Kya Hota Hai. Cable lug जो होता है दोस्तों यह एल्युमिनियम या कॉपर मटेरियल का बना होता है। इसका इस्तेमाल जो भी केबल होता है, चाहे वो हमारा पावर सप्लाई का केबल हो या कंट्रोल सर्किट में यूज होने वाला केबल हो, उसमें हम इस lug का इस्तेमाल करके और केबल को बस बार में कनेक्ट करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारा केबल है और इसका इंसुलेशन हटा करके, यानी इस वायर को पहले इस thimble में फिट किया जा रहा है और फिट करने के बाद ही हम इसको बस बार में कनेक्ट करते हैं। ये इसलिए ज़रूरी होता है दोस्त कि अगर बिना हम lug को यूज किए बस बार में कनेक्ट करते हैं तो हो सकता है कि केबल जो है बढ़िया से कनेक्ट ना हो, या हो सकता है लूज भी हो सकता है। तो उस कंडीशन में जो हमारा केबल होगा दोस्त वह बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा और प्रॉपर हमें सप्लाई नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए दोस्त इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, चाहे वो हमारा किसी भी प्रकार का केबल हो, उसमें हमें thimble या lug को लगाना ज़रूरी ही होता है। चाहे वो केबल पावर सप्लाई का हो या कंट्रोल सर्किट का हो, उसमें हमें इस thimble का यूज करके ही और फिर बस बार में कनेक्ट करना चाहिए। अब दोस्तों हम ये जान लेते हैं कि ये कितने तरह का होता है। जैसे कि दोस्तों आप इमेज में देख सकते हैं, ये बहुत ही वैरायटी में आपको मिल जाता है। यह इस तरह का आपको पिन टाइप का मिल जाता है, रिंग टाइप का भी मिल जाता है और ये इस शेप का भी मिल जाता है। ये भी आप देख सकते हैं, इसका यूज दोस्त जो है कंट्रोल सर्किट में ज़्यादातर इस तरह का thimble या lug का इस्तेमाल किया जाता है। और दूसरा जो पावर सप्लाई में होने वाला lug है दोस्त, यह आप इस तरह का देख सकते हैं, जो इसमें सिंगल रिंग है और इसमें डबल रिंग है। किसी का ये thimble का जो लेंथ होता है वो बड़ा होता है। तो ये आपको इस तरह का वेराइटी lug में देखने को मिलेगा। अब दोस्त हम ये जान लेते हैं कि केबल का lug लगाने से हमें फ़ायदा क्या-क्या होता है। पहला जो फ़ायदा ये होता है दोस्त कि केबल में lug लगाने से जो इसका लाइफ होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। या पहला जो फ़ायदा ये होता है दोस्त कि जो केबल की लाइफ होती है वो बढ़ जाता है। दूसरा, ब्रेकडाउन कम होता है। कहने का मतलब दोस्त ये है कि अगर केबल में हम lug यूज करके फिर कनेक्शन करते हैं तो उस कंडीशन में लूज होने की जो चांस होती है वो बहुत कम होता है। और जब लूज नहीं होगा तो इस तरह से वह केबल गर्म नहीं होगा, और गर्म नहीं होगा दोस्त तो उसकी कनेक्शन में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, यानी पावर सप्लाई में कोई दिक्कत नहीं होगा और ज़्यादा टाइम तक चलेगा। वहीं पे दोस्त अगर हम बिना lug का इस्तेमाल करके और यूज करते हैं तो ज़्यादा चांसेस है कि वहाँ पर जो सप्लाई होगा लूज हो जाएगा और हीट होकर के ख़राब हो जाएगा। कई कई बार ऐसा भी होता है दोस्त कि lug लगाने के बाद भी जब कनेक्शन पुराना हो जाता है तो उसका जो नट बोल्ट होता है वो दोस्त लूज हो जाता है और लूज होने के कारण से उसमें जो है गैप आ जाता है और उस कारण से क्या होता है कि जो एलिमेंट होता है, जो थिम्बल होता है, वह हीट होने लगता है और हीट होके ख़राब हो जाता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। तो यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्त, जो भी आपका सप्लाई हो, चाहे वो पावर सप्लाई का हो चाहे कंट्रोल सर्किट का हो, उसमें आपको जो है थिम्बल लगाकर ही टाइट करना चाहिए और प्रॉपर टाइट करना चाहिए, जिससे जो है उसमें थोड़ी सी भी लूजनेस ना हो। अगर लूज होगा तो वह हीट होकर ख़राब हो जाएगा। तो दोस्त मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा केबल में lug लगाना क्यों जरूरी होता है, इससे क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है। तो दोस्त वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.